हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है AllSecret FactZ। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं लाल चंदन के बारे में। लाल चंदन को रक्त चंदन भी कहा जाता है। दोस्तों लाल चंदन का नाम सुनते ही आपके मन में अल्लू अर्जुन की pushpa मूवी तो जरूर आई होगी। यह मूवी मेकर्स के मुताबिक 2021 की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली मूवी बन गई है। इस मूवी में उत्तर भारत के शेषाचलम जंगल में पाए जाने वाले लाल चंदन की तस्करी के बारे में बताया गया है, जिसकी कीमत लाखों करोड़ों रुपए की होती है। लाल चंदन का वैज्ञानिक नाम टेरोकॉर्पस सेंटनस है, जबकि सफेद चंदन को सैटलम अल्बम के नाम से जाना जाता है और ये दोनों अलग अलग जाति के पेड़ है। सफेद चंदन की तरह लाल चंदन का उपयोग दवाई या परफ्यूम बनाने या हवन पूजा के लिए नहीं होता, बल्कि इससे महंगे महंगे फर्नीचर और सजावट के बहुत से सामान बनाए जाते हैं और इसका उपयोग प्राकृतिक रंग बनाने और कॉस्मेटिक उत्पाद बनाने और भी बहुत से कीमती सामान बनाने में किया जाता है। बल्कि दोस्तों हम आपको बता दें कि इसका उपयोग महंगी शराब बनाने में भी किया जाता है। दोस्तों लाल चंदन की अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमत तीन हजार रुपये प्रति किलो की होती है। लाल चंदन आंध्र प्रदेश के जंगलों में पाए जाने वाला पेड़ है। इस अनोखे पेड़ की औसत ऊंचाई आठ से ग्यारह मीटर की हो सकती है और बहुत धीरे धीरे बढ़ने की वजह से इसकी लकड़ी का घनत्व बहुत ज़्यादा होता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, लाल चंदन की लकड़ी और लकड़ी की तरह पानी पर नहीं तैर सकती, बल्कि वह पानी में डूब जाती है, क्योंकि इसका घनत्व पानी से ज़्यादा होता है और यही असली लाल चंदन की पहचान होती है। आंध्र प्रदेश सरकार से मिली एक जानकारी के मुताबिक पिछले साल दिसंबर में हुई नीलामी में चीन, जापान, सिंगापुर, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात के अलावा और भी कुछ पश्चिमी देशों से लगभग चार सौ व्यापारी ने बोली लगाई थी। इन चार सौ में लगभग डेढ़ सौ से ज़्यादा तो सिर्फ चीनी व्यापारी ही थे, क्योंकि चीन में लाल चंदन की मांग बहुत ज़्यादा है। इसी कारण से वहां पर अवैध रूप से तस्करी भी होती रही है। दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि इन पेड़ों की सुरक्षा के लिए उन जंगलों में स्पेशल टास्क फोर्स की तैनाती भी की गई है। आंध्र प्रदेश की शेषाचलम पहाड़ियों में पाए जाने वाले लाल चंदन के पेड़ को हिंदू धर्म में काफी पवित्र माना जाता है। लाल चंदन में सफेद चंदन की तरह कोई सुगंध नहीं होती। यह काफी गुणकारी होता है। औषधीय गुणों के साथ ही इसका प्रयोग सुंदरता को निखारने के लिए भी किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इसकी लकड़ियों की कीमत काफी अधिक होती है। अंतर्राष्ट्रीय समझौते के तहत भारत पर लाल चंदन के पेड़ों की सुरक्षा की जिम्मेदारी है। तमिलनाडु की सीमा से लगे आंध्र प्रदेश के चार जिले नेल्लूर, कुरनूल, चित्तूर, कड़प्पा में फैली शेषाचलम पहाड़ियों में ही लाल चंदन के पेड़ उगते हैं। इन जिलों के अलावा ये पेड़ और कहीं भी नहीं पाए जाते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये जानकारी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक जरूर कर दे और ऐसी ही अमेजिंग और इंटरेस्टिंग जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दे।